Hello everyone, welcome back to your own channel wealth saga. 21st of September 2023 Thursday का दिन, निफ्टी 50 की वीकली एक्सपायरी का दिन और कल के दिन ही यूएस फेड की मीट के आउटकम भी आए हैं। क्या आउटकम आए हैं, क्या इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स हैं, उसको भी आकर डिस्कस करेंगे। फिलहाल दोस्तों अगर हम लोग मार्केट्स को देखें तो गिफ्ट निफ्टी ट्रेड कर रहा है 48 पॉइंट्स डाउन। अगर एशियन मार्केट्स के बारे में बात करें वहाँ पर भी आपको वीकनेस दिखाई पड़ रही है। कल शाम का अगर आपने इवनिंग रैप देखा है तो इस वीडियो में दोस्तों डिटेल में हम लोगों ने डिस्कस किया है कि निफ्टी 50 और निफ्टी बैंक में थोड़ा सा रिट्रेसमेंट और बाकी है, कितना गिरावट हो सकती है चार्ट पे हम लोगों ने डिटेल पे स्टडी किया है। If you have not watch must watch it, क्योंकि कल के दिन भी मार्केट एक वीक नोट के आसपास क्लोज हुई थी 19,900 पे निफ्टी 50 और निफ्टी बैंक 45,384। ऑल्दो कल के दिन जो लो लगाए थे निफ्टी बैंक ने दे वर 45,300, लेकिन जिस प्रकार का चार्ट स्ट्रक्चर क्रिएट हो रहा है उस प्रकार से थोड़ी सी थोड़ी सी वीकनेस और दिखाई पड़ रही है निफ्टी 50 और निफ्टी बैंक में। दोस्तों इस पूरे की पूरी गिरावट का रीज़न जानते हैं क्या? क्योंकि अगले वीक मंथली एक्सपायरी है, प्रीमियम बहुत कम है, मज़ा नहीं आ रहा है। तो मज़ा कैसे आएगा? मज़ा तब आएगा जब मार्केट में वॉलेटिलिटी होगी, प्रीमियम्स थोड़े से बढ़ेंगे। और प्रीमियम्स कैसे बढ़ेंगे? मार्केट को उठा पटक करके प्रीमियम्स को बढ़ाए जा रहे हैं, जिससे कि ये सारे के सारे प्रीमियम को ज़ीरो किया जा सके। हर महीने का ये ड्रामा है। This is you know perpetual thing which happens every month, specially उन महीनों में जब मार्केट बिल्कुल ठंडी होती है। जैसे कि इस महीने मार्केट में बिल्कुल भी प्रीमियम डाउन थे, तो अब भाई ऑपरेटर्स ने you know जो बड़े प्लेयर्स हैं उन्होंने प्रीमियम्स को बढ़ाना है, तभी तो मज़ा आएगा, तभी तो अच्छी अर्निंग होगी। सो अभी देखेंगे दोस्तों अगले वीक you know monthly expiry है, मंथली एक्सपायरी के समय मामला पूरा ठंडा हो जाएगा, premiums will cool down and people will make money. That's how it goes on, that's why that's how we also make money, because we are also option writers. और यही चीज़ हम अपने ऑप्शन राइटिंग कोर्स में सिखाते भी हैं। सिर्फ अपनी पोजीशंस को कैसे मैनेज करना है, कैसे एडजस्ट करना है, ये आपको सीखना है। ऑप्शन राइटर्स अपनी पोजीशंस को काटते नहीं हैं, सिर्फ एडजस्ट करते हैं। फिलहाल दोस्तों बात करें हम लोग टॉप गेनर्स की, सो टॉप गेनर्स में AU small finance bank was 4% up. इसके अलावा पॉलीकैब भी कल 3% के आसपास ऊपर था। जिस प्रकार के इसके यू नो अपसाइड दिखाई पड़ रही है, ऐसा लग रहा है इस बार फिर से पॉलीकैब बम्पर रिजल्ट्स पोस्ट करने वाला है। M and M financials, doctor Lal PathLab were the other top gainers. Top losers के बारे में बात करें, कल के दिन HDFC Bank में 4% की गिरावट थी। दोस्तों इसके रीजंस को कि इसमें गिरावट क्यों थी और आपको इन्वेस्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, इस वीडियो में हम लोगों ने डिटेल में डिस्कस किया है। किस लेवल पे इन्वेस्ट कर सकते हैं और किस तरह के इन्वेस्टर को इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए, ये भी चीज़ हम लोगों ने डिस्कस करी है। बट इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपनी ड्यू रिसर्च डेफिनेटली कर लें, बिकॉज अल्टीमेटली आप स्टॉक बाय तो किसी के कहने से कर सकते हैं, लेकिन स्टॉक को होल्ड करने के लिए एक कन्विक्शन होना ज़रूरी है। और वो कन्विक्शन तभी आता है जब स्टॉक में आपने कुछ बेसिक स्टडी कर ली कि हाँ कि ये फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग स्टॉक है, मैं इसको होल्ड कर सकता हूँ। So that is the reason why we always say you must always do your thorough research before investing. और इसके अलावा दोस्तों कल के टॉप लूजर्स में JK cement, Zydus life sciences and Manappuram were the other top losers. दोस्तों बात करें कमोडिटी सेक्शन में तो क्रूड में कल के दिन थोड़ा सा कूल ऑफ दिखाई पड़ रहा था। अब जिस प्रकार की यूएस फेड की आ, मीट के हाईलाइट्स हैं उस हिसाब से लग रहा है कि क्रूड में थोड़ा सा और कूल ऑफ आ सकता है, which is a very positive news for India by the way. Similarly अगर हम नेचुरल गैस को देखें तो natural gas was four percent down yesterday. Gold और सिल्वर में भी थोड़ी सी माइल्ड सी तेज़ी दिखाई पड़ रही है। गोल्ड सिक्सटी थाउजेंड के Levels को धीरे धीरे पहुंच रहा है and silver is reaching seventy five thousand slowly slowly. दोस्तों बात करें हम लोग करेंसी सेक्शन के बारे में। सो इंडियन रुपी में आपको स्ट्रेंथ दिखाई पड़ रही है against almost all the currencies, फिर चाहे वो you you know US dollar हो, यूरो हो, ग्रेट ब्रिटेन पाउंड हो, जापानीज येन हो। अब आपको लग रहा होगा कि ये स्ट्रेंथ कैसे आ गई। दोस्तों सिंपल चीज़ है, ग्लोबल सिचुएशंस, ग्लोबल मार्केट्स में, ग्लोबल इवेंट्स में किस प्रकार के डिसीजन लिए जाते हैं, तो ये प्राइस डिस्कवरी ऑटोमेटिक होती है। ये you know this is an automatic price discovery जिसमें कि इंडिया या फिर फॉरेन करेंसी का किसी का कोई रोल नहीं है कि मेरे करेंसी को ऊपर ले जाओ या मेरी करेंसी को नीचे गिरा दो। जिस प्रकार से चीज़ें पैन आउट होती हैं, you know this is an automatic price discovery. अब यूएस फेड ने इंटरेस्ट रेट्स नहीं बढ़ाए हैं, अगर इंटरेस्ट रेट्स को कम करते तो वहाँ पे लिक्विडिटी कम होती, लिक्विडिटी कम होती तो उनके डॉलर की वैल्यू बढ़ती। अब चूंकि उन्होंने इंटरेस्ट रेट्स बढ़ाए नहीं हैं तो फिर liquidity will continue the same and of course अगर कंटिन्यू उसी प्रकार से रहेगी तो उनकी वैल्यू भी यू नो डॉलर की बढ़ेगी नहीं। That's the precise reason why Indian rupee was looking stronger. दोस्तों बात करें हम लोग निफ्टी फिफ्टी के लास्ट ट्रेडिंग सेशन के Levels की, तो निफ्टी फिफ्टी में गिरावट थी 232 पॉइंट्स की, क्लोजिंग हुई 9900। दोस्तों जैस, जैसा कि कल शाम को इवनिंग रैप में हम लोगों ने डिस्कस किया है, 19800 के Levels क्रूशियल Levels हैं, जहां तक का रिट्रेसमेंट पॉसिबल है। 19800 के Levels आपको दिखाई पड़ते हैं, you should not be surprise. तो 100 पॉइंट्स की वीकनेस एटलीस्ट मैं तो एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, आप लोग क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं लेट मी नो। लेकिन 19800 के नीचे अगर मार्केट जाती है तो वहाँ पर खतरा शुरू होता है। सो ये जो रेंज है 19800 टू 19750, ये आप बफर कह सकते हैं, दिस इज़ अ बफर जो कि आप रख सकते हैं। तो अदरवाइज 19800 के नीचे मार्केट वीक हो जाएगी। सो अगर ये जो बफर है 19800 अगर ये ब्रीच कर जाता है तो 50 पॉइंट की डाउन साइड आपको एक्सपेक्ट करनी चाहिए। हाँ, अगर इसके नीचे सस्टेन करता है तो फिर मामला गड़बड़ा है। जहाँ तक मुझे लगता है दोस्तों 19800 के Levels तक रिट्रेसमेंट करके market will start to go upside, ऐसा मेरा मानना है। लेकिन इसके नीचे अगर जाती है तो मामला फिर गंभीर हो जाएगा, फिर काफ़ी तेज़ी से गिरावट हो सकती है। सिमिलरली ऊपर के लेवल पर 20,000 के ऊपर ही कोई अपसाइड एक्सपेक्ट करनी चाहिए, लेकिन 20,000 से काम नहीं चलेगा क्योंकि 20,000 तो ऐसे हिट किया उसके नीचे आएगा, तो इसलिए 20,050 के ऊपर सस्टेन करना ज़रूरी है। टूटता है तो फिर आपको अच्छी अपसाइड दिखाई पड़ सकती है। So keep an eye on 20,050 levels and 19,800 levels. Similarly Nifty bank के बारे में बात करें तो निफ्टी बैंक के लिए जो जो रिट्रेसमेंट लेवल है वो है 45,200। अब ये कैसे आया इसको कल शाम को हम लोगों ने इवनिंग रैप में डिटेल में डिस्कस किया है। नहीं देखा है तो देखो दोस्तों, उल्टे सीधी चीज़ें देखते रहते हो, जो काम की चीज़ें हैं वो आप मिस कर जाते हो। तो 45,500 के Levels इंपॉर्टेंट लेवल है, ब्रीच करता है 250 पॉइंट मिलेंगे। So you can keep an eye on 45,500, 45,300 levels.
एफ आई एस ने लास्ट ट्रेडिंग सेशन में सेलिंग करी थ्री वन वन करोड़ की एंड डी आई एस ने सेलिंग करी फाइव सेवन थ्री करोड़ की। सो कल के दिन दोनों ने प्रॉफिट बुकिंग करी है जम के। Stocks इन बैन, जितने Stocks कल बैन में थे उतने ही स्टॉक आज भी बैन में हैं। हाँ, एक स्टॉक बैन से एग्जिट जरूर कर गया, स्टॉक का नाम है आई ई एक्स। अब जो स्टॉक बैन में है उनमें ना तो आप ऑप्शन बाइंग कर सकते हैं और ना ही ऑप्शन राइटिंग, तो ये Stocks बिल्कुल बेकार हो जाते हैं हम लोगों के लिए। फंड रेजिंग की न्यूज़ है एस जे वी एन में, जिसमें कि एक बड़ा फंड तेरह सौ करोड़ से ज़्यादा का फंड रेज करेंगे वो, और ऑफर फॉर सेल लेकर के आए हैं। ऑफर फॉर सेल लेकर के आए हैं four point nine two percent equity का, बड़ी इक्विटी का फंड रेजिंग करने जा रहे हैं। और ऑफ कोर्स एस जे वी एन जिस प्रकार के ऑर्डर्स उनको मिल रहे हैं, उनको ग्रोथ के लिए क्या चाहिए? उनको ग्रोथ के लिए पैसा चाहिए, और पैसा कहाँ से आएगा? अपने पास जो शेयर हैं उनको बेच करके। तो वही शेयर बेचने की प्रक्रिया की जा रही है, बट शेयर बेच बेचने का जो प्राइस रखा गया है वो फिफ्टीन परसेंट से भी ज़्यादा का नीचे का रखा गया है। तो अब दोस्तों आपको फिफ्टीन मिनट्स, इनिशियल फिफ्टीन मिनट्स में आपको दिखाई पड़ेगा कि स्टॉक में एक गैप डाउन ओपनिंग हुई है। और आज और कल फंड, इसके बारे में दोस्तों एक सेपरेट वीडियो हम लोगों ने ऑलरेडी पोस्ट किया है कल शाम को, must watch it. So S J V N जिस प्रकार का एक्सपेंशन कर रहा है उसको पैसा चाहिए, you know it requires that that much amount of money. Zydus life sciences में पॉजिटिव न्यूज़ ये है कि यू एस एफ डी ए का अप्रूवल मिल गया उसको एक एक्ने मेडिसिन के लिए, पॉजिटिव न्यूज़। अपोलो टायर में दोस्तों आपको इस प्रकार की न्यूज़ सुनाई पड़ रही होंगी क्योंकि लेबर यूनियन ने धरना दे रखा है और उनके प्लांट में काम नहीं, एक प्लांट में काम नहीं चल रहा है, जो कि बात सही है। बट अपोलो टायर ने बोला है एमिकेबली फ्रेंडली उसको रिजॉल्व करने की कोशिश की जा रही है। उनकी डिमांड ये है कि रिन्यूअल और renewal of long term settlement agreement किया जाए, जिसको कि कंपनी सेटल कर रही है अपने लेवल पे। ये कंपनीज में होता रहता है, you should not be worried much. H F C L ने दोस्तों, एच एफ सी एल ने लॉन्च किया है अपना प्रोडक्ट इन यू के। अब दोस्तों ये ज़बरदस्त प्रोडक्ट, पहले दोस्तों एक समय होता था जब हम लोग सोचते थे कि यार फॉरेन कंट्रीज़ में क्या टेक्नोलॉजी है यार, ये टेक्नोलॉजी अगर इंडिया में आ जाए मज़ा आ जाए। अब दोस्तों इंडियन कंपनीज फॉरेन में जा कर के अपनी टेक्नोलॉजी लगा रही हैं। दोस्तों it's a pride, it's a proud moment for you know for India as as a whole. अब फाइव जी के अडॉप्शन के लिए ये प्रोडक्ट लॉन्च किया गया है यूके में एच एफ सी एल के द्वारा। जिनको पता नहीं है दोस्तों, एच एफ सी एल का जो मेजर स्टेक है वो रिलायंस के पास में है। आज ई एम एस शेयर की लिस्टिंग है, सब्सक्रिप्शन सेवेंटी सिक्स टाइम्स हुआ था। A positive, uh, you know opening is expected and a better, uh, you know better, uh, better, uh, listing gain is also expected. Signature IPO सिर्फ 57% सब्सक्राइब हुआ है, साइंस सेल के आईपीओ सिर्फ 7% सब्सक्राइब हुआ है। इन सभी आजकल जो आईपीओ चल रहे हैं मैं किसी भी भी इंटरेस्टेड नहीं हूँ इन्वेस्टमेंट करने को, और इसीलिए मैं इनके वीडियोज़ वगैरह भी नहीं बनाता हूँ दोस्तों। There is no point wasting your time, wasting my time in you know studying these kind of silly IPOs. हाँ, खरीदना होगा तो ओपन मार्केट से खरीद लेंगे यार, जिस दिन खरीदना होगा उस दिन खरीद लिया जाएगा।
क्रूड में दोस्तों जंप का एक्सपेक्टेशन है। यूएस फेड ने कोई इंटरेस्ट रेट्स हाइक नहीं किया है। 5.5% पिछले मीट में भी था, अभी भी चल रहा है। एनालिस्ट ने 5.5% ही एक्सपेक्ट किया था। इस प्रकार से कोई भी हाइक नहीं की गई है। लेकिन सिर्फ एक ही चीज़ नेगेटिव है, उन्होंने कहा है कि 2023 में, मतलब ख़त्म होते होते तक एक हाइक और एक्सपेक्ट करनी चाहिए। और एक और चीज़ उन्होंने बोली कि इंटरेस्ट रेट्स तब तक बढ़ते रहेंगे जब तक कि इन्फ्लेशन कंट्रोल नहीं हो जाएगा, जो कि यू नो यूएस ने एस्टिमेट कराया और which is nothing less than 2%। तो जब तक 2% नहीं हो जाता इंटरेस्ट रेट्स के, आपको ये नहीं सोचना है कि इंटरेस्ट रेट्स बढ़ना बंद हो गए हैं। तो एक तो उन्होंने कह दिया कि इंटरेस्ट रेट 2023 में बढ़ेंगे, और उन्होंने ये भी बोला है कि ये सोच लेना कि इंटरेस्ट रेट्स अब बढ़ना बंद हो गए हैं, जो लोग ये सोच रहे हैं दे आर मिस्टेकन, ये बढ़ते रहेंगे तब जब तक कि इंटरेस्ट रेट्स बिल्कुल काबू में नहीं आ जाते, मतलब इन्फ्लेशन बिल्कुल काबू में नहीं आ जाता। So this is something which you should be aware of, जिसकी वजह से थोड़ा सा प्रेशर दिखाई पड़ रहा है। तो इसलिए मेरे हिसाब से मार्केट में जो प्रेशर है that is more of technical in nature. U S F D A का ऑब्जर्वेशन uh, मिले हैं 5 सिप्ला को इनवाजेन फैसिलिटी में। इसके अलावा यूएस की जो 10 ईयर बॉन्ड यील्ड है 16 ईयर हाई पे है। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है, ओरिजिनल वाला ही ज्वाइन करें, otherwise you may get trapped somewhere. So focus कहाँ करना है? फोकस करिए इन्फोसिस में, फोकस करिए बैंकिंग Stocks पे, क्योंकि बैंकिंग Stocks के लिए बड़ी न्यूज़ है इंटरेस्ट रेट्स की। अब आरबीआई भी अपने इंटरेस्ट रेट्स को सेम ही रखेगा, ऐसा एक्सपेक्टेड है। एसजेवीएन पे नज़र रखें, आ, सिप्ला पे नज़र रखें, आईटी Stocks पे नज़र रखें, अपोलो टायर पे नज़र रख सकते हैं। इसके अलावा कुछ बेहतर सीखना चाहते हैं, if you want to join our private group, link is in description, you can sign up and you can be part of our family for life time. See you there, bye bye for now.